हेलो, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत करती हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही खास और बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी लेकर आई हूं, जिससे अगर आपका स्किन लूज हो गया है, अगर आप थर्टी के पार कर चुके हैं, स्किन पर फाइन लाइन, झुर्रियाँ, झाइयाँ, स्किन बहुत ही लूज हो गया है, तो ये रेमेडी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसे आप ज़रूर से ट्राई करें। अगर आप थर्टी के एज पार कर चुकी हैं, आपके स्किन पर फाइन लाइन, झुर्रियाँ हैं, तो इस रेमेडी को ट्राई करिए। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आप थर्टी से ज़्यादा हैं, चालीस पैंतालीस की हैं, स्किन बहुत ज़्यादा लूज हो गया है, लटक के स्किन नीचे की ओर आ रहा है, चेहरे पर बहुत झुर्रियाँ हो गई हैं, स्किन एकदम से पतली हो गई है, तो इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। हमारे स्किन को टाइट करेगा, हमारे पोर्स को मिनिमाइज़ करेगा, स्किन बिल्कुल से यंग हो जाएगा। इसमें जो भी इंग्रेडिएंट है सब कुछ स्किन को टाइट करने के लिए है। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ अपने इस नुस्खे को किस तरीके से तैयार किया जाता है, वो सब मैं आपको दिखा ले बता देती हूँ। इसके लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत है ये सब हम देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले हमें जो लेना है वो है आलू। आलू बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है हमारी स्किन के लिए। चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ सबको रिमूव करता है। इसीलिए सबसे मेन इंग्रेडिएंट है आलू। आलू बहुत ही अच्छा होता है। कच्चे आलू जो होते हैं उसे अगर हम अपने चेहरे पर लगाएंगे, चेहरा बहुत ही अच्छा ग्लो करेगा, शाइन करेगा। अगर आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है तो आपका डार्क सर्कल्स भी दूर हो जाएगा। और इसमें ऐसी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिससे कि हमारे चेहरे पर आलू जो है हमारे चेहरे पर बहुत हमारे चेहरे पर बहुत वर्क करता है। अगर आपके चेहरे पर सनटैन हो गया है, झाइयाँ या झुर्रियाँ हो गई हैं, धूप से चेहरा एकदम झुलस गया है, तो आलू से बेहतर मित्र कुछ भी नहीं है। इसीलिए आलू बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट है। तो यहाँ पर एक आलू लेना है, उसका छिलका हमें नहीं उतारना है। आलू को कट करके मिक्सी के जार में डाल लीजिए। उसके बाद सेकंड इंग्रेडिएंट क्या है, मेथी दाना। मेथी दाना भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है हमारे स्किन के लिए। हमारे चेहरे की जो ये झुर्रियाँ होती हैं, फाइन लाइंस होती हैं, इसे दूर करता है। स्किन पर एकदम कसाव लाता है, स्किन बहुत ही टाइट हो जाता है। इसीलिए मेथी दाना बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इससे हमारा स्किन जो है टाइट होगा। तो यहाँ पर हमें जो है मेथी दाना मिला लेना है। उसके बाद इसमें जो है मैं यहाँ पर दो गुड़हल का फूल मिला रही हूँ। गुड़हल का फूल इतना इफ़ेक्टिव है, हमारे चेहरे के लिए वरदान है। गुड़हल के फूल से चेहरे पर जवानी आती है, चेहरा बिल्कुल भी बुढ़ापा नहीं आता है, इसीलिए गुड़हल का फूल बहुत ही इफ़ेक्टिव है। यहाँ पर मेरे पास फूल जो है मेरे गार्डन में लगा था तो वही फूल मैं ले ली हूँ। अगर आपके पास गुड़हल का फूल नहीं है तो आप ऑनलाइन इसका पाउडर भी मंगा सकती हैं, वो भी बिल्कुल सेफ़ होता है, नेचुरल होता है, उसे भी आप यूज कर सकती हैं। मेरे पास तो यहाँ पर गुड़हल का फूल था, इसीलिए मैं गुड़हल का फूल डाल ले रही हूँ। इन तीनों को डालकर मिक्सर में अच्छे से इसका पेस्ट बना लेना है। बहुत ही फाइन सा पेस्ट बनाना है। इसे जब हम पीसेंगे, अगर ये पेस्ट मिक्सर में नहीं चल रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा गुलाब जल भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो कच्चा दूध भी मिला सकती हैं। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप रॉ मिल्क भी मिला लीजिए। मैं यहाँ पर दो चम्मच गुलाब जल डाली हूँ। गुलाब जल डालने के बाद फिर से इसको पेस्ट बना रही हूँ ताकि ये एकदम स्मूथ सा बढ़िया सा पेस्ट बन के तैयार हो जाए। अब आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब इसमें मैं क्या मिला रही हूँ, चलिए वो भी देख लेते हैं। इसके बाद इसमें हमें एक चम्मच भर के चावल का आटा मिलाना है। चावल जो है हमारे चेहरे के लिए बहुत ही अच्छा होता है। उससे क्या होता है, चेहरे पर स्किन हमारी टाइट होती है, दाग धब्बे दूर होते हैं। चेहरे पर ये स्किन वाइटनिंग क्रीम भी इसे कहा जाता है। चेहरा एकदम से गोरा हो जाता है चावल लगाने से। आप लोग देखते होंगे कोरियन लोग इसका ज़्यादा यूज करते हैं, इससे स्किन बहुत ही चमकदार हो जाता है। जब चावल की खेती होती है तो आप देखे होंगे ढेर सारा पानी का यूज़ होता है, पानी बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि चावल पानी बहुत ज़्यादा सोखता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसीलिए वो चावल अगर हम अपने चेहरे पर लगाएंगे तो चेहरा है हमारे चेहरे को हाइड्रेट करता है, इसीलिए चावल बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो यहाँ पर एक चम्मच भर के चावल का आटा मिला ले रही हूँ। उसके बाद इसमें एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी मिलाना है। मुल्तानी मिट्टी भी हमारे स्किन को टाइट करता है, स्किन पर जो भी झुर्रियाँ है, फाइन लाइंस है, उसे दूर करता है। स्किन पर बहुत अच्छा कशाव आता है। तो इसीलिए एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी लेना है। उसके बाद इसमें एक चम्मच भर के दही लेना है। दही में लैक्टो एसिड होता है जो कि बहुत ही अच्छा होता है, एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है। चेहरे पर बहुत ही अच्छा ग्लो आता है, स्किन का कलर एकदम फेयर हो जाता है। तो एक चम्मच दही ले लेना है। इन सबको एकदम अच्छे से मिलाकर पेस्ट बना लेना है। उसके बाद इस पेस्ट को आप अपने चेहरे पर अप्लाई करिए। तो इस पैक को आपको डेली लगाना है।
तो इस पैक को आपको डेली लगाना है। जिनकी एज थर्टी है, फोर्टी है, फिफ्टी है, वो लोग इस पैक को डेली अपने चेहरे पर लगाएंगे। जितना ज़्यादा आपके चेहरे पर झुर्रियाँ हैं, फाइन लाइंस हैं, रिंकल्स हैं, चेहरा बहुत ही ढीला हो गया है, तो देखेंगे बहुत जल्दी इसका असर होगा। स्किन एकदम से टाइट हो जाएगी, चेहरे पर बहुत ही अच्छा कसाव आ जाएगा, चेहरा बिल्कुल से जमा हो जाएगा, चेहरा जो है एकदम से यंग दिखेगा। तो इसीलिए इस पैक को आपको डेली लगाना है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है पैक। तो चलिए आप इस पैक को ट्राई करिएगा और अगर आपको ये पैक कैसा लगा तो मेरे साथ ज़रूर से शेयर करिएगा। और अगर आप चाहती हैं कि आपका स्किन बिल्कुल जवां रहे, यंग दिखे, तो इसके लिए तो अगर आप चाहते हैं कि आपके चेहरे पर रिंकल्स ना आए, जल्दी बुढ़ापा ना आए, झुर्रियाँ ना आए, तो इसके लिए आपको कुछ और उपाय करना होगा। आप जो है chia seeds, flax seeds, pumpkin seeds, इन तीनों को मिलाकर पीस कर किसी डब्बे में रख लीजिए। डेली का डेली आप कम से कम सात ग्राम, पाँच से सात ग्राम, एक चम्मच इसे आप इसे आप एक चम्मच लीजिए, तो इससे जो है आपका चेहरा एकदम से टाइट रहेगा, जल्दी रिंकल्स झुर्रियाँ नहीं आएंगी। बाकी ये बाकी ये तीनों flax seeds, chia seeds, pumpkin seeds, ये तीनों हमारे स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, हमारे बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, बाल भी बहुत ही खूबसूरत होते हैं। इसीलिए इन तीनों का सेवन आप ज़रूर से करें। बाकी आप टेंशन मत लीजिए, स्ट्रेस मत लीजिए, अच्छी नींद लीजिए, पानी खूब सारा पीजिए, तो देखेंगे आपके चेहरे पर जल्दी से बुढ़ापा नहीं आएगा। बुढ़ापा एक ऐसी चीज़ है जो आना ही आना है, लेकिन कुछ ऐसे उपाय करके, कुछ ऐसे घरेलू टिप्स अपनाकर हम उसे थोड़ा सा डिले कर सकते हैं, थोड़ा सा रोक सकते हैं। इसीलिए आप इसे ज़रूर से ट्राई करें। तो आप इन सबको ट्राई करिए और आपको रिज़ल्ट कैसा लगा अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ। वीडियो कैसी लगी आप मुझे ज़रूर से बताइएगा।